Hi guys, welcome to Edu ketan. Guys कैसे हैं आप लोग? गाइस इस वीडियो में reviving the Indian Economy post COVID-19 का चर्चा होगा, जो GS paper 1 section second का टॉपिक है। ये उस करंट अफेयर के टॉपिक से लिया गया है जिसका लिस्ट मैंने आप लोगों को पहले भी पहले ही प्रोवाइड करवा चुका हूँ। एक पे उस पर एक वीडियोज़ बना हुआ है कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक की संभावना है जो BPSC mains 66TH में पूछा जा सकता है। उसी टॉपिक को फुलफिल करने की कोशिश की जा रही है और एक एक करके उस सारे लिस्ट के टॉपिक को पढ़ेंगे। उसके अलावा भी और जो सवाल बन सकते हैं उस पर विचार किया जाएगा और उस सवाल को भी ऐड ऑन किया जाएगा फ्रेंड्स। ओके, तो इसमें फ्रेंड्स हम जो reviving the Indian economy post 19 मतलब इंडिया का इकोनॉमी पे क्या इम्पैक्ट पड़ा और उसको रिवाइव कैसे किया जा सकता है और उस करंट सिचुएशंस का क्या इम्पैक्ट था, कॉन्सिक्वेंसेज क्या था और वे फॉरवर्ड क्या क्या हो सकता था, उन उन चीज़ों पे चर्चा किया कर रहे हैं इस वीडियो में। और ये एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आप लोग अपना पेन और पेपर लेकर बैठें और उसको आप नोट डाउन करते जाए और नोट्स बना लीजिए फ्रेंड्स। ओके, तो शुरू करते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आपको पता होगा कि जो कोविड का इम्पैक्ट सिर्फ इंडिया पर ही नहीं पड़ा, मतलब पूरे वर्ल्ड पे कोविड, कोविड का इम्पैक्ट था। ऑलमोस्ट वन नाइन्टीज़ कंट्रीज़ में, 190 कंट्रीज़ के आसपास कोविड के इम्पैक्ट्स देखे गए। छोटे से बड़े बड़े कंट्रीज़ पे इसका इम्पैक्ट देखा गया। इवन अमेरिका जैसे, अमेरिका जैसा कंट्रीज़ का भी इकोनॉमी स्लो डाउन हुआ, या फिर जापान, चाइना, सभी का ये दशा रहा। इवन चाइना, मतलब चाइना ही सिर्फ एक ऐसा कंट्री था जिसका इकोनॉमी ग्रो किया, <laughs> मतलब माइनस में नहीं गया। वहाँ के ऑलमोस्ट ऐसे कंट्रीज़ थे जिसके, जिसके इकोनॉमी माइनस में चला गया था फ्रेंड्स। तो अमेरिका भी उसमें से एक कंट्रीज़ था, इंडिया भी उसमें से एक कंट्री है जिसके इकोनॉमी पे गहरा असर पड़ा फ्रेंड्स। ऐसा माना जाता है कि इंडिया में इस प्रकार का जो इकोनॉमी था लगभग 3-4 डिकेड में पहले कभी देखा नहीं गया। इस प्रकार का जो अभी सिग्निफिकेंटली कॉन्ट्रैक्ट हुआ है इकोनॉमी, इससे पहले लगभग 3-4 डिकेड में नहीं देखा गया। 2008 में भी मतलब रिसेशन आया था, मतलब मंदी आया था, लेकिन ऐसा मंदी 2008 में नहीं आया था जैसा मंदी इस बार हुआ था, अभी कोविड नाइन्टीन की वजह से हुआ था फ्रेंड्स। तो ऐसा माना जा रहा है कि ये सबसे पहला मंदी था जिसके वजह से इंडिया का इकोनॉमी बहुत ही ज़्यादा लगभग पिछले 5 डिकेड में बहुत ही ज़्यादा प्रभावित हुआ। ओके फ्रेंड्स, और इसके अलावा ये कहा जाता है कि इंडिया तो ऐसे ही एक डेवलपिंग कंट्रीज़ था, ऐसा बात नहीं था कि डेवलप कंट्री, कंट्रीज़ था जिसके वजह से इस पर इम्पैक्ट इसको सहने का ज़्यादा इसके अंदर मतलब रेसिस्टेंस था, या फिर इनका इकोनॉमी बहुत ही ज़्यादा मजबूत था जिसके वजह से ये इसके ऊपर इम्पैक्ट पड़ता तो उस इम्पैक्ट को फेस कर पाता। नहीं, ऐसा नहीं था। इंडिया एक डेवलपिंग नेशन है फ्रेंड्स। अब डेवलपिंग नेशंस तो डेवलप ही हो रहे हैं, तो इस वजह से इनके ऊपर जो स्पेशली जो पुअर सेक्शंस था फ्रेंड्स, जो स्पेशली पुअर सेक्शंस था उस पर गहरा असर पड़ा। और असर इतना ज़्यादा था कि फ्रेंड्स लगभग जो पिछले 10 साल 15 साल में किया था इंडिया ने प्रोग्रेस, उस प्रोग्रेस पे इन लोगों ने मतलब COVID-19 ने पानी फेर दिया। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद दूसरा इम्पैक्ट ये देखा गया कि जो वीकर सेक्शंस था फ्रेंड्स, जो पुअर नहीं था, जो वीकर सेक्शंस था या फिर मिडिल क्लास था, वो लोग पुअर हो गए, मतलब बहुत सारे लोग पॉवर्टी के अंदर घुस गए। और अनएम्प्लॉयमेंट तो फ्रेंड्स <clears throat> बहुत ही ज़्यादा पहुंच गई कंट्री का, आप अंदाज़ भी नहीं लगा सकते हो कितने लोग बेघर हो गए, कितने फैक्ट्रीज बंद हो गए, कितने लोगों की जॉब चली गई, कितने लोग भूख की वजह से भी मारे गए। ऑफ कोर्स बीमारी थी, लेकिन बीमारी ने भारत की इकोनॉमी को या फिर विश्व के इकोनॉमी को इस तरह से चपेट में लिया, अपने चपेट में लिया, अपने शिकंजे में लिया कि वो मतलब एक तरह से बैकबोन, मतलब रीढ़ की हड्डी को तबाह कर दिया, अनएम्प्लॉयमेंट को इतना ज़्यादा बढ़ा दिया कि पढ़े लिखे यूथ्स रोड पे आ गए, जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लेबर थे उनकी तो दशा खराबी हो गई फ्रेंड्स, उसके घर में, उनके घर में चूल्हा जलना बंद हो गया, लोगों को मीलें दूर तक चलना पड़ा। ओके फ्रेंड्स, तो इस प्रकार की दिक्कतें थी। इंट्रोडक्शन में यही सब बताया गया है, इसको आप लोग वीडियो को थोड़ा सा पॉज करके अगर लाइन बाय लाइन पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ लीजिए। हमने हिंदी में इसलिए बताया ना कि हिंदी मीडियम वाले जो भी मित्र हैं उनको भी थोड़ा फ़ायदा हो जाएगा। ओके, अब ये कहा, कहा जा रहा है फ्रेंड, जो इको करंट सिचुएशन है, मतलब जब लॉकडाउन लगी थी कंट्रीज़ में, अब तो थोड़ा सा प्रोग्रेस हो रही है हम लोगों की इकोनॉमी, अब तो प्रोग्रेस हो रही है धीरे धीरे करके। ये ऐसा माना जा रहा है कि अगले साल तक जो अभी नए बजट सेशन आने वाला उसके बाद वाले तक में ये रिकवर कर लेगी या फिर रिकवर की सिचुएशंस में आ जाएगी। तो उस समय का ये सिचुएशंस है कि जो करंट सिचुएशन जब कंट्री में लॉकडाउन लगी थी उस समय क्या सिचुएशंस थी और किन वजह से इकोनॉमी को ज़्यादा प्रभावित किया। ओके फ्रेंड्स, तो उसको थोड़ा सा देखते हैं कि क्या सिचुएशंस था। तो इसमें चार बिंदु पे फोकस करेंगे। पहला कंजप्शन की फ्रेंड्स, जो लॉकडाउन की वजह से कंजप्शन घट गया था, चीज़ों को लोग कंज्यूम करना क-, कम कर, कर दिया था क्योंकि लोगों के पास पैसे कम थे, तो एक तरह से ख़रीदना भी बंद कर दिया था। और लॉकडाउन की वजह से लोग दो महीना तीन महीना तक तो घर से बाहर ही नहीं निकल पाते थे, अपने ज़रूरत की भी वस्तुएँ नहीं खरीद पाते थे क्योंकि दुकानें खुली हुई नहीं थी या फिर दुकान में जो खुल मतलब जिसको परमिशन भी दिया गया था मैन्युफैक्चरिंग बंद था, तो उसके वजह से उसके पास सामान नहीं था, जिसके वजह से कंजप्शन पे बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा। क्या प्रभाव पड़ा फ्रेंड्स? कंजप्शन पे बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा उस सिचुएशंस को देखें। उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग फ्रेंड्स, अब मैन्युफैक्चरिंग इतना ज़्यादा हिट था क्योंकि लॉकडाउन लगा हुआ था, लोग पास पास रहकर काम नहीं कर सकता था, कंपनी को परमिट नहीं दिया गया था, और सबसे बड़ी बात सप्लाई चेंज था, मतलब मैन्युफैक्चरिंग होगा कब जब कि खेत से सामान या फिर किसी प्रकार का फैक्ट्रीज है उसका जो सोर्स मटेरियल है जिससे वो मटेरियल तैयार होती है वो उनके कंपनी तक पहुंच पाएगा तभी तो फ्रेंड्स किसी चीज़ का मैन्युफैक्चरिंग होगा ना। जैसे अब <clears throat> मिनरल्स ज़रूरत है किसी को या फिर फूड प्रोसेसिंग है, अगर मान लो उसको चिप्स बनाना है तो आलू की ज़रूरत पड़ जाएगा, तो किसान आलू वहाँ तक प्रोवाइड करवाते हैं, फिर जो बीच में कम्युनिकेशन है फ्रेटिंग का काम करते हैं, ट्रांसपोर्ट व्यवस्था, वो सब भी तो चरमचर थी ना फ्रेंड्स। ट्रांसपोर्टेशंस भी जो लोकल ट्रांसपोर्टेशंस था रेलवे के अलावा, उसके अलावा रेलवे में सिर्फ माल गोदाम ही या फिर मालगाड़ी ही चलाए जा, जा रहे थे, इस वजह से मैन्युफैक्चरिंग उस समय बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ था। ओके फ्रेंड्स, एक्सपोर्ट्स पे भी पाउच लग गए थे क्योंकि एक्सपोर्ट इस वजह से नहीं हो रहा था कि ग्लोबल कंज्यूमर जो थे वर्ल्ड लेवल पर ना एक्सपोर्ट कर सकती थी, ना इंपोर्ट कर सकती थी कंट्री, ओके, ना बाहर से कुछ वस्तुएँ मंगाई जा सकती थी या ना बाहर को कुछ वस्तुएँ भेजी जा सकती थी। आयात निर्यात पे कंप्लीट रूप से बैन लग चुका था। ओके फ्रेंड्स, अब तीसरी बिंदु ये थी कि फ्रेंड्स जो कैपिटल फ्लोज थी, मतलब कैपिटल अगर कहीं से आती तो मतलब होता है क्या है कंट्रीज़ में या फिर इकोनॉमी जो कोई आदमी इन्वेस्ट करता है, अब जैसे कि कोई छोटी कंपनी है, कोई स्टार्टअप है या फिर कोई एक तरह से कह सकते हैं बहुत छोटा कंपनी जो शुरू करने वाला है, तो उसको अगर कोई फंड करता है या फंडिंग करता है, उसको कोई इन्वेस्ट करता है, तब वो ग्रो करती है, फिर फ्लो करती है। वैसे ही इंडिया में भी या फिर विश्व के किसी भी कंट्रीज़ में कोई भी कंपनी चलती है ना फ्रेंड्स, तो उसमें इन्वेस्टमेंट आता है बाहर से, शुरू शुरू में उनमें इन्वेस्टमेंट आता है, या शुरू शुरू में छोड़ो किसी भी लेवल पे किसी भी कंपनी में इन्वेस्टमेंट आ जा सकता है। तो इन्वेस्टमेंट भी आना बंद हो गया था क्योंकि एवर्जेंस का डर था। उसके बाद ऐसा लग रहा था कि पता नहीं इस, इसके वजह से जो अभी हम इनफ्लोज करेंगे, कैपिटल का इनफ्लोज होगा, तो ऐसा नहीं कि पेंडेमिक का कब तक इम्पैक्ट रहेगा, कंट्री ग्रो करेगी या ना करेगी, या कंपनी ग्रो करेगी या ना करेगी, डिमांड बढ़ेगा या ना बढ़ेगा। इस इन डर के वजह से <clears throat> जो था फ्रेंड्स वो कैपिटल आना बंद हो गया था, जिसके वजह से ज़्यादा प्रभाव पड़ा था। ओके फ्रेंड्स, अब ये देखेंगे कि जो इम्पैक्ट जो था, ट्रू इम्पैक्ट जो था इकोनॉमी पे क्या पड़ा लॉकडाउन का, वो तो हम देखें करंट सिचुएशंस में उसका क्या इम्पैक्ट था। मतलब करंट में उन्होंने कंजप्शन को बंद करवाया करवाया था, मैन्युफैक्चरिंग को बंद करवाया था, इन्वेस्टमेंट को बंद करवाया था, लेकिन उसका ट्रू इम्पैक्ट क्या पड़ा जो लंबा तक सस्टेन करके चला और फिर आगे भी उस कोविड के इम्पैक्ट्स को देखा जा सकता है फ्रेंड्स। पहला नंबर तो जो सर, जो फ्रेंड्स इकोनॉमी इंडिया का ग्रो कर रही थी या फिर किसी भी कंट्री का जो इकोनॉमी ग्रो कर रही थी उसको रिवर्स कर दिया। मतलब जो किया कराया था ना उस पर पानी फेर दिया, मीन्स कि जो चीज़ हमने बना कर रखा था वो ध्वस्त हो गया। Economic contraction is not merely a GDP member number for economist to analyse and debate, it means a reversible of many years of the progress. इसका ये मतलब था कि जो हमने पहले से कर कराया रखा था, जो प्रोग्रेस किया था, उसको भी ख़राब कर दिया था। ओके फ्रेंड्स, उसको भी ख़राब कर दिया था, इकोनॉमी उसको भी बर्बाद कर दिया। अब देखते हैं स्लिपिंग बैक इनटू पॉवर्टी। <clears throat> इसमें यह कहा गया कि जो लोग मिडिल क्लास के थे ना, इस सिचुएशंस के बाद भी वो बीपीएल में चले गए, बिलो पॉवर्टी लाइन, वो भी पुअर हो गए, वो भी मतलब गरीब के गरीब वाले लाइन, गरीबी रेखा के नीचे चले गए। जो मिडिल क्लास थे, जो गरीब नहीं हुआ करते थे, ये सिचुएशंस ऐसा हो गया कि उनको भी बीपीएल या फिर बिलो पॉवर्टी लाइन के रेखा के अंदर चल, चले चले गए, वो लोग भी गरीब काउंट किए जाने लगे। ओके फ्रेंड्स, अब ये कहा जाता है कि significant number among the weaker sections of society में slip back into poverty, a rare occurrence for a developing nations. अब ये तो दिक्कत हो जाएगी ना, कोई नेशन डेवलपिंग है या फिर कोई नेशन विकास के रास्ते पे चल रही है, विकास करने के कगार पे चल रही है, अब उसमें अचानक इतना बड़ा रिसेशन आ जाएगा कि जो लोगों को वो पोवर्टी से बाहर निकाला था, जिनको गरीबी रेखा से ऊपर रखा गया था, वो लोग का भी अन मतलब जॉब चला जाता है या फिर भूखमरी की समस्या उत्पन्न हो जाती है, वो लोग भी बिलो पोवर्टी लाइन आ जाते हैं। ओके फ्रेंड्स, अब ये कहा जाता है कि सीवियर अनएम्प्लॉयमेंट सिचुएशन देखा गया फ्रेंड्स, सीवियर अनएम्प्लॉयमेंट सिचुएशन देखा गया। ऐसा अनएम्प्लॉयमेंट लगभग पीछे के 50 साल में भी नहीं देखा गया जिस प्रकार का अनएम्प्लॉयमेंट देखा गया। मेनी सेक्टर्स तबाह हो गए थे फिर, मेनी इंटरप्राइजेज शट डाउन हो गए। छोटे छोटे जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर था, micro medium and small industry जो था फ्रेंड्स, या फिर टेक्सटाइल सेक्टर था, जितने भी टेक्सटाइल सेक्टर थे, प्रोसेसिंग सेक्टर्स था, सभी बंद हो गए, जिसके वजह से अनएम्प्लॉयमेंट तो था ना, कंस्ट्रक्शंस भी परमिट नहीं था। अब कंस्ट्रक्शंस में भी अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लेबर को बहुत ज़्यादा काम मिलता है, तो कंस्ट्रक्शन सेक्टर्स को भी बंद करना पड़ा। और जब जब कंस्ट्रक्शन सेक्टर भी बंद हुआ, जो अनएम्प्लॉयमेंट था ना वो बहुत हाई लेवल पे पहुंच गया फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल पे पहुंच गया, और जो कि अभी फ़िलहाल मुश्किल है कि उसको रिकवर कर पाएगी इंडिया, क्योंकि इसको एडवर्सली इम्पैक्ट किया गया है। अब जो एबिलिटी है एडुकेट और फीड करने की अपने चिल्ड्रेंस को, वो भी ये लोग नहीं कर पाएंगे, क्योंकि पैसा नहीं है। तो इसकी वजह से बहुत सारे जो गरीब तबके के बच्चे हैं उनको ठीक से खाना नहीं मिल पाया पा रहा है, या फिर उनके एजुकेशंस भी सस्टेन नहीं हो पाएगा आगे के दिनों में। ओके फ्रेंड्स, ये चीज़ें थी कि जो काम हुआ है, इन, इन प्रकार की दिक्कतें हुई है। अब देखते हैं चैलेंजेस, मतलब चैलेंजेस क्या है इंडिया के पास कि मतलब इसको किस तरह से हैंडल करे या फिर क्या-क्या चैलेंजेज है इस इकोनॉमी को <clears throat> grow करवाने में। ओके, अब इसको फिर से रिवाइव करेंगे तो उसके लिए कुछ चैलेंजेज है, जो चैलेंजेस हम देखते हैं कि lack of revenue, lack of revenues है फ्रेंड्स, मतलब कम इंडिया के पास पैसे की कमी है, ऑफकोर्स इतना बड़ा नेशन है तो पैसे की कमी है, रिवेन्यू की कमी है। Okay friends, the government requires a significant financial resource, सरकार को पैसे चाहिए फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा पैसे चाहिए। उसके बाद जो मेजर शॉर्टफॉल रिवेन्यूज़ में है वो ऑलरेडी ही ख़त्म हो चुका है, उसके मतलब आज ज़्यादा दिक्कत हो सकी। New new avenues for taxes revenues are not feasible in the short term, मतलब अगर कोई टैक्स भी जो है ना, टैक्स भी हम कर सकते हैं, वो भी अब शॉर्ट टर्म के लिए पॉसिबल नहीं है। उसके बाद हायर ब्रोइंग, गवर्नमेंट ऑलरेडी मतलब हायर ब्रोइंग कर चुकी है, जिसके वजह से मतलब कुछ आगे ब्रोइंग का भी कोई सीन नहीं बन रहा है। उसके बाद <clears throat> India जो इस प्रकार का जो इंडिया के ऊपर फिजिकली रिस्ट्रेंट लगा है वो फिजिबल नहीं है, इस डिस्ट्रेंट डिस्ट्रेस टाइम में फिजिबल नहीं है, मतलब वो इंडिया को प्रभावित कर सकता है। उसके बाद लो ऑफ डिमांड है फ्रेंड्स, डिमांड की भी कमी है। इंडिया <clears throat> India का जो फाइनेंशियल स्ट्रक्चर है फ्रेंड्स, फाइनेंस मतलब जो स्ट्रक्चर्स COVID-19 की वजह से इंडिया जो फेस कर रही है, उसमें एक है कि मतलब जो Past few months job has been lost and income has collapsed. अब लोगों की जॉब चली गई, लोगों की जॉब चली गई, अगर आपके पास पैसे नहीं है तो आप सामान नहीं खरीदेगा ना, आप सामान नहीं खरीदेंगे, आप सामान नहीं खरीद-, खरीदेंगे तो फिर डिमांड तो कम हो गई, तो डिमांड कम हो गई तो ऑलरेडी जो कंपनी मैन्युफैक्चर करेगी उनका सामान नहीं बिकेगा तो मैन्युफैक्चरिंग करना बंद कर देगा। अब मैन्युफैक्चरिंग बंद होगा तो लोग इन्वेस्टमेंट करना बंद कर देगा। तो ये चेन बना हुआ है फ्रेंड्स कि अगर आगे कोई वस्तु कोई नहीं खरीद रहा है तो पीछे वो बनना बंद हो जाएगा, बनना बंद हो जाएगा तो इन्वेस्टमेंट बंद हो जाएगा। इस प्रकार का एक विशियस साइकिल है, इस साइकिल को ब्रेक करना जरूरी है, डिमांड को बढ़ाना जरूरी है। ओके फ्रेंड्स, डिमांड को बढ़ाना जरूरी है, अभी लो डिमांड की सिचुएशंस कंट्री में है। उसके बाद लैक ऑफ इन्वेस्टमेंट है फ्रेंड्स। अब लैक ऑफ इन्वेस्टमेंट में यह है कि इन्वेस्टमेंट स्ट्रेंथ मतलब लगभग 3% के आसपास जो इन्वेस्टमेंट आती थी इंडिया में वो घटी है, घटी है, क्योंकि इन मतलब ये इन्वेस्टमेंट ये वर्ल्ड बैंक ने बताया है कि ऐसा पिछले 2 डिकेड मतलब टू डिकेड का सबसे ज़्यादा श्रिंक था, इससे ज़्यादा मतलब बीस, लगभग 20 साल में ये सबसे ज़्यादा श्रिंक हुई है। ओके इन्वेस्टमेंट फ्रेंड्स, तो अब ये कह रहा है कि जो स्टेप टेकन किया गया, कौन-कौन से स्टेप गवर्नमेंट ने को लेना चाहिए इस चीज़ को, नहीं गवर्नमेंट ने कौन सा स्टेप लिया है इस इकोनॉमी को रिवाइव करवा, कर, करवाने के लिए। ओके रिवाइव करवाने के लिए फ्रेंड्स आपको पता होगा कि गवर्नमेंट ने जो 20 लाख करोड़ आत्मनिर्भर भारत के निर्माण के लिए, आत्मनिर्भर भारत के फंड के द्वारा बीस, 20 लाख करोड़ का जो पैकेज दिया था इकोनॉमी को स्टिमुलेट करने का, उसको देखते हैं कि मतलब उसका क्या-क्या प्रावधान था और किन-किन सेक्टर में उस पैसा का इस्तेमाल हो सकता था। गव-, 20 लाख करोड़ गवर्नमेंट ने दी है आत्मनिर्भर भारत फंड के तहत या फिर एकदम इंडिया के इकोनॉमी को स्टिमुलेट करने के लिए। उसका सैलिएंट फीचर देखते हैं। ओके फ्रेंड्स, सैलिएंट फीचर्स में फ्रेंड्स कि वो माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेज को स्टिमुलेट करेगी या उसको फंडिंग करेगी। उसके बाद helping other distressed business sector, non banking finance, मतलब जो नॉन बैंकिंग फाइनेंस सेक्टर्स है उसको हेल्प करेगी, और पावर डिस्ट्रीब्यूशन या फिर जो रियल एस्टेट सेक्टर्स है उसको पैसा देगी। ओके फ्रेंड्स, उसको पैसा देगी। उसके बाद ये है कि जो फूड ग्रेन, जो फूड ग्रेन है जो माइग्रेंट वर्कर्स को है अगले 2 महीने तक, मतलब जब लॉकडाउन, जब ये पैसा का फंडिंग हुआ था उस समय ये प्रावधान था कि आगे के 2 महीने तक उनको 2 महीने तक फूड ग्रेन प्रोवाइड किया जाएगा। आप लोगों को पता होगा हर व्यक्ति को 5-5 किलो दिया जाता था फ्रेंड्स। 1 लाख करोड़ जो था सब्सिडी टू एग्रीकल्चर्स को दिया गया था, कॉर्पोरेट सोसाइटीज़ को, ओके एग्रीकल्चर्स को दिया गया था 1 लाख का सब्सिडीज। उसके बाद मनरेगा, मनरेगा को भी फंड दिया गया था, क्योंकि फ्रेंड्स जो मनरेगा में एम्प्लॉयमेंट का जो रेशियो बढ़ा लगभग 3 से 4 गुना नहीं कह सकते, बहुत ज़्यादा गुना एम्प्लॉयमेंट का रेशियो बढ़ा, लोग बहुत ज़्यादा मनरेगा सेक्टर्स में जाकर काम करना शुरू कर दिया। ओके, बहुत ही ज़्यादा करना शुरू कर दिया था फ्रेंड्स। उसके बाद स्ट्रीट वेंडर्स के लिए अलग से क्रेडिट फैसिलिटीज लेकर आई थी सरकार, सब इन्वेंशन मतलब सन सब इंटरेस्ट सब पेंशन स्कीम जो था फ्रेंड्स वो भी लेकर आया गया सरकार के द्वारा कि चलो ठीक है अब हम ये करेंगे, आप पैसा लो और जो इंटरेस्ट होगा उस पर हम सब्सिडीज देंगे, उसको इंटरेस्ट सब, सब पेंशन स्कीम कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो उस प्रकार का आत्मनिर्भर भारत के अंदर वो सब फीचर्स था, प्रावधान था फ्रेंड्स। अब वे फॉरवर्ड में सरकार को क्या-क्या करना चाहिए इस पे थोड़ा सा देखते हैं फ्रेंड्स। अब सरकार को कहा जाता है कि एक इंस्टेंट एक्शंस लेना चाहिए, क्योंकि imperative, this is the imperative to act the utmost urgency to nurse the economy to back good health. पहले तो तुरंत एक्शन लेकर इकोनॉमी को कॉन्ट्रैक्शंस जो चल रही है उसको किसी ना किसी तरह जो मतलब बहुत ही ख़राब इम्पैक्ट पड़ा है, डेलिटेरियस इम्पैक्ट पड़ा है, उसको रोकने की कोई ना कोई जुगाड़ करना चाहिए, तुरंत तुरंत एक्शन लेना हो, इन मतलब इन सॉरी इंस्टेंट एक्शन। ओके, दूसरा है कि फ्रेंड्स इंजेक्टिंग कन्फ्रेंसेस, मतलब जो स्लो डाउन इकोनॉमी हुआ ना, इकोनॉमिक एक्टिविटी जो स्लो डाउन हुआ है, एक्सटर्नल फैक्टर्स के वजह से हुआ फिर या इंटरनल फैक्टर्स के वजह से हुआ था, या फिर लॉकडाउन के वजह से हुआ हुआ है, या फिर behaviour changes of people people जो है उसके वजह से हुआ था। उसमें एक तरह से ये कहा रहा है कि कॉन्फिडेंस लाने की कोशिश किया जाए, जो पीपल है उनमें कॉन्फिडेंस लाने की कोशिश किया जाए ताकि वो अपनी लाइवलीहुड को सही कर पाए। जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है उनको अंदर कॉन्फिडेंस बिल्डअप करने की कोशिश किया जाए ताकि वो अपने मैन्युफैक्चरिंग को फिर से सस्टेन कर पाए और फिर से मैन्युफैक्चरिंग करना शुरू करे। जो बैंकिंग सेक्टर है, आरबीआई को ये कहा जा रहा है कि आप बैंकिंग सेक्टर में कॉन्फिडेंस बिल्डअप करने की शुरू करो ताकि वो लोन दे या फिर कैश का आदान प्रदान करे, ताकि जिस वजह से लिक्विडिटी बने रहे। उसके बाद जो इन्वेस्टमेंट वाले सेक्टर हैं उनको कॉन्फिडेंट, उनमें कॉन्फिडेंट बिल्डिंग की बिल्डिंग की ज़रूरत है ताकि वो इन्वेस्ट कर सके, कर सकते हैं, उनको ट्रस्ट करना होगा कि नहीं अब रिवाइव कर रही है इकोनॉमी, इस प्रकार की फ्रेंड्स। अब दूसरा चीज़ है कि friends reviving the banking sector, मतलब सरकार को बैंकिंग सेक्टर को रिवाइव करवाने की ज़रूरत है। क्या करवाने की ज़रूरत है? कर, करवा सकती है reviving the bank banking sector. This is urgent need to revive the banking sector, allowing allowing institution such as RBI, public banking sector, public sector banks, bankruptcy board, security and insurance regulators to function freely and professionally. मतलब ऐसा बोला जाता है कि आप उनको फ्री कर दो, अगर उनको जो हित में स्टेप्स लेना चाहते हैं वो ले, जिस वजह से इकोनॉमी रिवाइव करे। ओके, उसके बाद मो, मोर ब्रोइंग, मतलब सरकार को ये कहा जा रहा है कि आप ऐसा कर सकते हैं कि जो वर्ल्ड बैंक है, आईएमएफ हैं या फिर एडीबी है, इन सबसे आप पैसा ले सकते हैं, ब्रोइंग ले सकते हैं, इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन है जिनसे ब्रोइंग लेकर आप अपनी इकोनॉमी को रिवाइव करवा सकते हैं। दूसरा है कि फ्रेंड्स मोनिटाइज करवा सकते हैं, मीन्स ज़्यादा से ज़्यादा करेंसीज को इम्प्लीमेंट करवा सक इम्प्रिंट करके, लेकिन ये काम नहीं करेगा फ्रेंड्स, इस सरकार में दिक्कतें हो सकती है, इस वजह से इस चीज़ को हमने इंक्लूड नहीं किया। उसके बाद मोर लिक्विडिटी की जरूरत है। A meaningful cash transfer can restore the confidence in this family. Money in the hands of people can provide an immediate sense of security and confidence, which is the corner cornerstone to रिस्टोरिंग इकोनॉमिक नॉर्मल अब आदमी के पास पैसे आते हैं ना तो फ्रेंड्स उनमें कॉन्फिडेंस आ जाता है किसी चीज़ को हैंडल करने का, या फिर उनको लगेगा कि नहीं चलो ठीक है अब सब कुछ पाथ पे आ गया है, अब अपनी लाइफ स्टाइल को सही करते हैं, या फिर किसी तरह सस्टेन करने की ज़रूरत है अपने लिविंग को सस्टेन करते हैं, उसके बाद काम को फर्दर करेंगे, जिस वजह से लोगों में कॉन्फिडेंस आएगी फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये हमने इकोनॉमी के बारे में देखा, आज के चर्चा में इतना ही रहेगा फ्रेंड्स। आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करते रहिए, आगे भी देखते रहिए फ्रेंड्स। मैं सारा BPSC का जो कंप्लीट चीज़ है उसको कवर अप करवाऊंगा, हंड्रेड परसेंट करवाऊंगा, आप लोग टेंशन मत लीजिए, ओके। बस चैनल पे बने रहिए, वीडियोज़ को पूरा देखा कीजिए फ्रेंड्स, ओके। और चैनल को, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, अपने फ्रेंड्सों के साथ भी शेयर कीजिए। धन्यवाद फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।